नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, आचार्य चाणक्य एक महान ज्ञानी के साथ ही एक अच्छे नीतिकार थे। आचार्य चाणक्य ने अपनी नीति में मनुष्य जीवन को सुखकर बनाने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ज्ञान की बातें बताई है। अगर आप जीवन में कामयाब होना चाहते हैं तो चाणक्य निति अवश्य पढ़े। आज हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे पांच कार्यों के बारे में जो सुबह उठने के पश्चात मनुष्य को भूल से भी नहीं करने चाहिए, नहीं तो उसे जीवन भर दरिद्रता का सामना करना पड़ सकता है। यह अशुभ कार्य करने से मनुष्य का जीवन नकारात्मकता से भर जाता है। उसके जीवन में आने वाले अवसर भी लौट जाते हैं और मनुष्य क्रोधी, आलसी और रोगी बनने लगता है। धीरे धीरे वह मनुष्य पतन की ओर जाने लगता है और अंत में नष्ट ही हो जाता है। चाणक्य के अनुसार मनुष्य को रोज सुबह ब्रह्म मुहूर्त पर ही जागना चाहिए। जो भी मनुष्य सूर्योदय से पहले जागकर ध्यान करता है, स्नान आदि कार्य संपन्न करके सूर्यदेव को अर्घ्य देता है, वो सूर्यदेव की कृपा प्राप्त करके धनवान बन जाता है। परंतु कोई मनुष्य अगर सुबह देरी से जागता है, वह आलसी बनने लगता है और वह जीवन में उन्नति नहीं कर पाता। सुबह के समय मनुष्य को केवल अच्छे ही कार्य करने चाहिए। सुबह उठने के तुरंत बाद सबसे पहले ईश्वर का नाम लेना चाहिए। अपने हथेली के दर्शन अवश्य ही करने चाहिए, क्योंकि हथेली में माँ लक्ष्मी, सरस्वती और भगवान श्री कृष्ण का वास होता है। सुबह उठते ही इनके दर्शन करने से व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। सुबह सुबह द्वार पर गाय का आना भी बहुत ही शुभ माना गया है। सुबह द्वार पर आए याचक को भी कभी धुतकारना नहीं चाहिए। उसे जो कुछ भी हो दान में अवश्य दे और गाय को रोटी अवश्य खिलाए। सुबह के समय केवल सात्विक भोजन का सेवन करे और केवल अच्छी बातें ही कहनी चाहिए। मन में ईश्वर का ध्यान करते हुए अपने कार्यों को शुरुआत करनी चाहिए। आइए आप जान लेते हैं गरुड़ पुराण के अनुसार प्रभात काल में कौन से कार्य नहीं करने चाहिए। सुबह के समय ये पांच काम करने से व्यक्ति को ग्रह दोष लग सकता है और उसे दुर्भाग्य की ही प्राप्ति हो सकती है। सबसे पहली बात, शमशान धूम का सेवन। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि मनुष्य को प्रभात काल में शमशान के निकट कभी जाना नहीं चाहिए अथवा शमशान की धूम का सेवन भी नहीं करना चाहिए। यह बहुत ही अशुभ माना गया है। यह मनुष्य की दीर्घायु का नाश करने वाला होता है। दूसरी है रजस्वला स्त्री। गरुड़ पुराण के अनुसार मनुष्य को रजस्वला स्त्री के दर्शन सुबह उठने के तुरंत बाद कभी करने नहीं चाहिए। इसे अशुभ माना गया है। यह दुर्भाग्य लाने वाला माना गया है। साथ ही इससे मनुष्य की दीर्घायु का नाश होता है। सुबह उठने के बाद किसी चरित्रहीन व्यक्ति का मुख देखने की मनाही की गई है। ऐसा करने से व्यक्ति को दरिद्रता का ही सामना करना पड़ता है।
तीसरी बात, मैथुन। गरुड़ पुराण के अनुसार मनुष्य को सुबह उठने के बाद मैथुन करना नहीं चाहिए। सुबह का समय केवल ईश्वर भक्ति के लिए होता है। यह पवित्र समय केवल ईश्वर की आराधना करके अपने मन को शुद्ध करने का है। इस समय पर अगर कोई मनुष्य मैथुन करता है तो वह देवी देवताओं की कृपा प्राप्त नहीं करता और उसे उसके कार्यों में सफलता भी नहीं मिलती है। इसलिए सुबह मैथुन करना नहीं चाहिए। चौथी बात है मांस का सेवन। गरुड़ पुराण के अनुसार सुबह के समय मांस का सेवन करना अनुचित माना गया है। ऐसा करने वाले व्यक्ति जीवन में कभी उन्नति नहीं कर पाते और उसे दरिद्रता का ही सामना करना पड़ता है। प्रातःकाल में केवल दैत्य ही मांसाहार करते हैं, इसलिए मनुष्य को प्रातःकाल में केवल सात्विक भोजन का आहार ही करना चाहिए। पांचवी बात है मद्यपान। गरुड़ पुराण के अनुसार जो मनुष्य प्रभात काल में मदिरा का पान करता है, वह जीवन भर गरीब ही रहता है। सूर्योदय होने के तुरंत बाद मनुष्य को कभी भी नशीली चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने पर मनुष्य का सूर्य कमजोर होता है और उसे गरीबी में ही जीवन व्यतीत करना पड़ता है। तो दोस्तों, ये थे वह पांच काम जो गरुड़ पुराण के अनुसार सुबह उठने के बाद नहीं करने चाहिए। आप सुबह उठने के बाद कौन से काम करते हैं, हमें जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।